माँ के हाथों की खीर किसको पसंद नहीं होती? जो स्वाद माँ के हाथों में होता है ना, वो शायद किसी के हाथों में नहीं होता। चाहे वो खाना हो या फिर खीर हो या फिर कोई मिठाई हो या फिर कोई भी पकवान हो, अगर मम्मी ने बना दिया ना या मम्मी ने केवल अपना हाथ ही लगा दिया ना, तो उसका ना स्वाद सौ गुना बढ़ जाता है। So welcome back to HealthyDietAaru. I hope आप सभी अच्छे होंगे और सारी रेसिपीज़ को एंजॉय कर रहे होंगे। अब खीर किस किस को नहीं पसंद है? सभी को पसंद होती है, चाहे वो चावल की खीर हो, साबूदाना की खीर हो, मखाने की खीर हो या फिर यस, आज जो हम बनाने वाले हैं वो है lauki Ki Kheer, जो ना केवल स्वादिष्ट है बल्कि गुणों से भरपूर है और बहुत ही अच्छी लगती है, बहुत ही यम्मी लगती है। आज जो मैं lauki Ki Kheer बनाने वाली हूँ ना, वो मैं आ, आधी लौकी से बनाने वाली हूँ। तो हम जो लौकी के लिए लेंगे वो हम लेंगे एक लीटर दूध और एक लीटर दूध में हम डालेंगे वन बाउल ग्रेटेड लौकी। यस, वन बाउल, आप बाउल आपके अकॉर्डिंग हो सकता है, मतलब थोड़ा सा जो मीडियम साइज़ का होगा ना वो लेना आप, और थोड़ा सा कम ज़्यादा आप कर सकते हो अगर आपको ज़्यादा लोगों के लिए बनानी है। और उसको लौकी को अच्छे से पील करने के बाद आप उसको ग्रेट कर लेना। तो बस इसको बनाना ना बहुत आसान है। इसके लिए हम सबसे पहले गैस की तरफ चलते हैं और उस पर हम एक पैन चढ़ाते हैं और पैन में हम ले लेते हैं थोड़ा सा घी, देसी घी आप ले लेना, जो भी आप गाय का यूज़ करते हो गाय का ले सकते हैं, या जो भी आप मतलब घी यूज़ करते हैं वो आप ले सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो ग्रेटेड लौकी है वो आप डाल देना। जब आपका घी गर्म हो जाए तो आप उसमें डाल देना पैन में, और इसको ना हल्का सा तब तक रोस्ट करते रहना है जब तक कि इसका जो पानी है ना, मतलब लौकी में पानी निकलता है, ठीक है, तो वो जो पानी है वो रिलीज़ होना बंद हो जाए। तो जैसे जैसे वो पानी धीरे धीरे आप इसको चलाते रहोगे ना लो से मीडियम फ्लेम पर, इसको बस जलाना नहीं है, इसको धीरे धीरे चलाते रहना है और बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता, ट्रस्ट मी, इसे बनाने में ना बहुत कम टाइम लगता है। फटाफट से अगर आप इसको एक साइड पे आप रख दो दूध चढ़ाने, मतलब गर्म होने, इधर मैंने रख दिया था बॉईल करने एक लीटर दूध, तो ये इतने बॉयल होता है और जैसे इसमें ये बॉयल आ जाएगा तो मेरी जो लौकी थी जो जिसमें पानी बिल्कुल नहीं था और वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी हो गई थी, ठीक है, तो उस लौकी को मैंने इस दूध में डाल दिया है गरम-गरम। और इसमें हम कुछ नहीं डालेंगे अभी, बस दूध में लौकी डालने के बाद इसको आप बीच-बीच में चलाते रहना। और प्लस इसमें हम इतना इधर साइड में काम कर लेते हैं, लो से मीडियम फ्लेम पर उसको रखना और बीच-बीच में आप उसको चलाते रहना। यहाँ मैंने थोड़ा सा एक कटोरी या आधा कटोरी आप ले सकते हो बॉइल्ड मिल्क, बॉइल्ड भी ले सकते हो आप, नॉर्मल मिल्क भी ले सकते हो। और उसमें ये है डेट्स यानी कि खजूर, तो मैं खजूर को सीडलेस करके और उसके बाद ये बॉइल्ड मिल्क था तो मैं उसमें डाल रही हूँ, जिससे थोड़े से ये सॉफ्ट हो जाएंगे। और अगर आपके पास बॉइल्ड मिल्क नहीं है तो आप नॉर्मल मिल्क में भी आप सिंपल इसको इसका पेस्ट बना सकते हो, ठीक है। मिक्सर में डाल देना इसको और अच्छे से इसका पेस्ट बन जाएगा। तो हम आज lauki Ki Kheer में चीनी यानी कि शुगर यूज़ करने के बजाय या फिर jaggery यूज़ करने के बजाय हम यूज़ कर रहे हैं डेट्स का। यस, तो मिठास देने के लिए हम यूज़ कर रहे हैं डेट्स का। बट अगर आपको डेट्स नहीं यूज़ करना है तो सिंपल आप jaggery पाउडर का यूज़ कर सकते हो। बट jaggery पाउडर आपको मेक श्योर करना कि आपको लास्ट में डालना है, अदरवाइज़ खीर का ना थोड़ा सा फटने का चांसेस रहता है, मतलब थोड़ी सी फटी फटी सी हो जाती है। और खीर में अगर आप केसर ना डालो तो मज़ा ही नहीं आता। वैसे तो अगर आपके पास है, ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो आप डालो, अदरवाइज़ अगर आपके पास केसर नहीं है यानी सेफ्रन नहीं है तो आप सिंपल इलायची पाउडर डाल सकते हो। आ, सिंपल मैं तो निकाल के इलायची खोल के और फटाफट से डाल देती हूँ। और ये मेरी जो खीर थी ना वो थोड़ी सी गाढ़ी हो गई थी, और जो साइड से आप स्क्रैप करके जो मलाई आ जाती ना साइड में, तो वो भी आप स्क्रैप करके अच्छे से दूध में मिलाते रहो, तो उससे क्या है खीर जल्दी गाढ़ी हो जाती है। और बीच में मैंने डाल दिया था अपना खजूर वाला जो मैंने डेट्स वाला जो पेस्ट बनाया था वो मैंने डाल दिया था। और देखो इसकी कंसिस्टेंसी इतनी मस्त आ रखी है ना, मतलब इतनी बढ़िया आ रखी है। और इसको बस जो आपका पेस्ट है ना वो डालने के बाद आप इसको आप इसको थोड़ी देर के लिए बस इसको दो से तीन से मिनट के लिए आप इसको आपको इसको चलाना है और इसको पकने देना है। और इसको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि आप पकाओगे ना तो खीर ना ठंडी होने के बाद और ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है, तो बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंसी आपको बहुत नॉर्मल रखनी है, इतना ज़्यादा ना पतली ना गाढ़ी। और फिर उसके बाद आप जो भी आपके पास ड्राई फ्रूट्स हों, मैंने काजू और बादाम से इसको गार्निश किया है, तो मेरे पास वही थे, तो मैंने लास्ट में ऊपर से आप डाल सकते हो। और ट्रस्ट मी ये खीर इतनी यम्मी लगती है ना, आप इसको बना के खाओगे ना तो मज़ा ही आ जाने वाला है। मेरे को ना जब मैंने आ, इसको बनाकर खाया था तो मेरे को ऐसा लग रहा था जैसे मैं रबड़ी खा रही हूँ, और ट्रस्ट मी लग भी रबड़ी जैसी लग रही है, ऐसे लग रहा है जैसे मैं रबड़ी बना दी हूँ मैंने। और खीर का जो स्वाद होता है ना वो ठंडा करने के बाद और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो बहुत सारे लोग को ना जैसे फ्रिज में रख दो खीर उसके बाद पसंद होती है ठंडी ठंडी, तो मुझे भी थोड़ा सा वैसे ही पसंद है। तो और जब आप फ्रिज में रख देते हो ना उसके बाद बासी खीर जो होती है मतलब वो और भी ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। खीर को अगर यार पूड़ी के साथ खा लो ना आप, हाय मतलब मज़ा ही आ जाता है। मतलब मुझे तो अच्छी लगती है पूड़ी के साथ मैं खीर वगैरह या इस तरह की चीज़ें मैं खाती रहती हूँ। तो I hope आपको ये जो खीर है ना lauki Ki Kheer, वो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है तो आप इसको अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करना और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। हम इस चैनल पर शेयर करते हैं बहुत ही हेल्दी रेसिपी, लेस ऑयल और लेस मसाले वाली। तो I hope आप इस चैनल के साथ ज़रूर जुड़े रहेंगे और हमें अपना फीडबैक भी देते रहेंगे। मैं मिलूंगी अपनी अगली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।